मुर्तकों के परिजनों से मिलने के बाद सपा सांसर डॉक्टर शफिक और रमान वर्क ने ब्यान देते हुए भाजपा सरकार पर कई गंबीर आरोप लगाते हुए सवाल पूछा कि देश भर में हो रहे विरोध प्रदेशन के दोरान सिर्फ प्रदेशनकारी ही क्यों मरे पुलिस के कोई अधिकारी या सिपाई क्यों नहीं मरा डॉक्टर बर्क यहीं नहीं रुके उन्होंने तो सीधे तोर पे कहा कि नाग्रिक शंशोदन कानून का विरोध करना केबल मुसल्मानों को भारी पड़ा उन्होंने ही अपनी जाने गवाई वहीं मरतकों के परिवार वालों ने सपा प्रतिनीदी मंडल की तरफ से आए हर दोएके MLC राजपाल कश्चप ने BJP सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि गांदी जी की हत्या करने वाले को BJP कहती है यह राष्ट भक्त है पहले RSS के लोग अपने कारयाले पर तिरंगा नहीं फेराते थे आज गली गली तिरंगा लेकर घूम रहे हैं और उनको सित करना पढ़ पढ़ाये की हम इंदोस्तानी है बीजेपी के लोग अंग्रेजों के जमाने में भी उनकी चाप लूसी और गुलामी करते थे प्रदेशन कारी नहीं हत्ते थे अगर दंगा करने निकलते तो सामने वाले लोग मरते आपको बता दें कि सपा के अध्यक्ष के निर्देश पर अरसंबल विदायक एकवाल मेहमूद और राजपाल कश्यप, MLC, हर्दोई, सहीद, सबके कई पदधिकारी भी मौझूद थे कोशिश करना है कि मदद करें चार दिन पहले भी हमने मदद स्वेम की थी अपनी योड़ से और कल भी हमारे मानी विदायकों ने हमने सबने मिलके दोनों परिवारों की मदद किये हैं पार्टी की योड़ से और जो भी संबग होगा राशेर दिक्जी का निर्देश होगा और भी हम कोशिश करेंगे कि करीबों की मदद की जाए क्योंकि वह बहुत पीडित हैं उनका सहारा चला गया एक ड्राइवरी करता था दो दिन पहले ही बंबई से आया था ड्रग चलाता था दूसरा मज़ूरी करता था उसके परिवार के सामने बहुत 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 संकट हैं लेकि समझवाधी पार्टी पूरी तरीके से मदद करेगी पूरी तरीके से मदद कर भी रही है देखिए और मौजूदा जो सरकार है केंद्र किया प्रदेश की ये तो मदद किसी की करेंगे नहीं तो लोग तमाशा देख रहे हैं नयने फार्मोर एलाके ये तमाशा च इस परष्ट की में मारा जा रहा है किसी का बेटा किसी का भाई लेकिन समाजवाधी पार्टी पूरी तरीके से साथ हम पूरी तरीके से हर संभब मदद करेंगे